हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को, फिर चाहे आपका मोबाइल फ़ोन सैमसंग कंपनी का हो या फिर एमआई कंपनी का हो, ओप्पो का हो या फिर वीवो का हो या फिर वन प्लस का हो, किसी भी ब्रांड का आपका मोबाइल फ़ोन हो, आप उसको किस तरीके से फुल reset कर सकते हैं। दोस्तों, reset करने की ज़रूरत है हमको अलग अलग कारणों के कारण करना पड़ जाता है reset. बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर कोई सेटिंग या फिर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ जाती है, उस वजह से भी हमें अपना मोबाइल फ़ोन को reset करने की ज़रूरत होती है। कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि हम किसी को अपना मोबाइल फ़ोन सेल करते हैं, बेचते हैं, तो वहाँ पर भी दोस्तों हमें अपना जो मोबाइल फ़ोन होता है उसको reset करने की ज़रूरत होती है, reset करके सामने वाले को देने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में दोस्तों कारण बहुत सारे हो सकते हैं मोबाइल को reset करने के, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset कर सकते हैं और अपने मोबाइल फ़ोन को reset करने से पहले किन किन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ता है, क्या क्या आपको करना ज़रूरी है। तो अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के नीचे यहाँ पर दोस्तों ये लाइक बटन होता है, इसको दबाकर वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वीडियो के नीचे ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है, इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में इस घंटी वाले बटन को ज़रूर से दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल को फुल reset करना चाहते हैं किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को, तो दोस्तों आपको reset करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। दोस्तों सबसे पहली बात कि अगर आप अपने किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन को reset कर रहे हैं, फुल reset कर रहे हैं, जैसा कि नया था सेम टू सेम वैसा हो जाए, तो दोस्तों आपको सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जो ईमेल आईडी होती है, जहां पर जैसे कि आप प्ले स्टोर वगैरह खोलते हैं तो वो ईमेल आईडी के थ्रू ही खुलता है, तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो ईमेल आईडी होती है उसका पासवर्ड का पता होना आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको ईमेल आईडी का पासवर्ड नहीं पता है और आप अपने मोबाइल फ़ोन को reset कर लेंगे तो वहाँ पर दोस्तों बाद में आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो आपसे ईमेल आईडी को मांगेगा reset होने के बाद। तो वहाँ पर अगर आप पासवर्ड को एंटर नहीं करेंगे तो आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो फिर सर्विस सेंटर के माध्यम से ओपन होगा और वहाँ पे आपको पैसा भी लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको ईमेल आईडी का आपका पासवर्ड मालूम है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ईमेल आईडी होती है, वो एंटर है, डली हुई है आपके मोबाइल फ़ोन पे ईमेल आईडी और आपको उसका पासवर्ड नहीं मालूम है और आप अपने फ़ोन को reset करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर से उस ईमेल आईडी को रिमूव कर लेना है, ताकि आपका मोबाइल फ़ोन reset होने के बाद आपसे वो ईमेल आईडी ना मांगे। तो अगर आपको ईमेल आईडी पता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं पता है तो इसके लिए सबसे पहले आपको आपके मोबाइल फ़ोन के सेटिंग को इस तरीके से ओपन करना है और इस तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ में आपको गूगल के नाम से मिल जाएगा, या फिर आपका एमआई वगैरह का फ़ोन है तो यहाँ पर सिंक के नाम से मिलेगा। अगर आपका एमआई का फ़ोन है तो सिंक के नाम से ये सेटिंग मिलेगी, और अगर आपका फ़ोन सैमसंग, ओप्पो, वीवो वगैरह का है तो गूगल के नाम से मिलेगा। तो इसको आपको इस तरीके से ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पर गूगल दिखेगा। इसको आप ओपन करेंगे तो जो भी आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर आईडी यहाँ पर होगी तो वो आपको इस तरीके से यहाँ पर शो करेगी। तो आपको जो भी आपकी आईडी है उस पर इस तरीके से टच करना है और नीचे की तरफ में ये मोर वाला ऑप्शन होता है, इस पर टच करके सबसे पहले आपको रिमूव अकाउंट कर देना है। जैसे ही आप रिमूव अकाउंट करेंगे तो आपकी जो ईमेल आईडी होगी वो वहाँ से रिमूव हो जाएगी, हट जाएगी, ठीक है ना। इतना काम करने के बाद अब आपको आना है अपने मोबाइल को reset करना है। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पर अगर आपका एमआई कंपनी का फ़ोन है और अगर किसी भी ब्रांड का फ़ोन है तो आपको एडिशनल सेटिंग पे आ जाना है। सेटिंग पे आने के बाद इस तरीके से और देखेंगे नीचे की तरफ में बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाता है। और इससे भी सरल अगर आपको नहीं मिल रहा है ये ऑप्शन तो इस तरीके से सेटिंग में आने के बाद ऊपर की तरफ में ये सर्च का ऑप्शन होता है। इस सर्च के ऑप्शन पे आ, आपको आके बैकअप लिखना है। ये इस तरीके से बैकअप एंड रिस्टोर, देखिए इस तरीके से बैकअप एंड रिस्टोर लिखेंगे, ये देखिए तो इस तरीके से ये सेटिंग ओपन हो जाएगी। देख सकते हैं आपने यहाँ पर सर्च किया backup and restore, backup and restore search कर देंगे, बहुत ही सरल बता रहा हूँ। और इसके बाद इस तरीके से ये आपकी सेटिंग ओपन हो जाएगी। आपको कुछ भी नहीं करना, कहीं भी सर्च नहीं करना है। और नीचे की तरफ में आना है, यहाँ पर देखेंगे फैक्ट्री डाटा रीसेट। तो जैसे ही आप यहाँ पे टच करेंगे तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर reset फ़ोन लिखा है। तो जैसे ही आप यहाँ पर ये जो reset फ़ोन लिखा है उस पर टच करेंगे तो आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो कुछ ही सेकंड्स के अंदर में पूरा का पूरा फॉर्मेट हो जाएगा, reset हो जाएगा फुल तरीके से। जैसा आपने मोबाइल फ़ोन नया लिया था सेम टू सेम वैसा उस कंडीशन में हो जाएगा। आपको वहाँ पर आपका मोबाइल फ़ोन जो है एकदम फुल तरीके से, मतलब जैसा आपने नया ख़रीदा था सेम उस तरीके से दिखाई देगा, रीस्टार्ट होके चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन को बहुत ही सरल तरीके से, आसान तरीके से फुल reset कर सकते हैं। दोस्तों reset करने के कारण अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन reset करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है जो कि इस वीडियो में मैंने आपको बताया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन होता है, दबाकर वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होता है, इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस घंटी वाले बटन को जरूर से दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।